Triangle theory of concern, worry and disturbance, आज इसे समझते हैं दोस्तों। बड़ा ही कॉम्प्लेक्स मामला है, लेकिन आज के संदर्भ में जब मैं एक उदाहरण के रूप में आपको इसको समझाऊंगा तो शायद आप समझ पाएंगे कि कंसर्न से एक डिग्री ऊपर वरी और वरी से एक डिग्री ऊपर डिस्टर्बेंस पे ये बात कैसे जाती है। उदाहरण एक, मान लीजिए आज के युग में हम लोग बड़े कॉस्टली कॉस्टली गैजेट्स लेके घूमते हैं। मोबाइल हमारा सबसे कॉस्टलीस्ट गैजेट हो जाता है। इसके साथ साथ हम एक रिस्ट बैंड भी लेते हैं जो पच्चीस से तीस हज़ार का होता है और उतनी ही कीम, कीमत का हम लोग हमारे मोबाइल का भी इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो इन्वेस्टमेंट करना और एक स्टेटस पाना, अच्छा दिखना, फ्लैम्बॉयंट रहना अच्छी बात है। बट ये यदि आप इस कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं कि कंसर्न और वरी और डिस्टर्ब कब होते हैं, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब कैसे, मान लीजिए कि आपने एक मोबाइल को एक जगह पे रखा, आपके काम के सिलसिले में आप थोड़ा सा टर्न हुए और आप वो काम करने के लिए वो जगह से हट के दूसरी जगह गए। जब आपको ख्याल आया कि अरे आपके पास मोबाइल नहीं, क्योंकि आजकल हम बड़े कॉन्शियस रहते हैं, मोबाइल हमारे शरीर का अंग है और हम बार बार चेक करते हैं कि ये कहाँ है, अगर हमारे साथ नहीं है। तो आपने फिर ध्यान दिया कि वो जहाँ पर आपने छोड़ा था उस जगह पे आप देखने गए वापस और आपको मालूम पड़ा कि वो वहाँ नहीं है। अब ये आपका कंसर्न हो गया कि कहीं ये चोरी तो नहीं हो गया। और यदि आप समय चलता गया, समय बीतता गया और आपने तमाम वहाँ जितने लोग थे उनसे सबसे पूछ डाला और आपका मोबाइल नहीं मिल रहा है, तो ये कंसर्न थोड़ा सा वरीसम हो जाता है। आपने शाम में बड़े दुखी मन से पुलिस स्टेशन में जाकर एक रिपोर्ट लिखाई और वो रिपोर्ट में आपने क्लियर बताया कि ये समय पर यहाँ इस जगह पर मेरा ये मोबाइल गया है। मोबाइल की कंप्लेंट गई, आपकी रात की नींद गई, बेचैनी इतनी कि आप रात होने का इंतज़ार कर रहे हैं और रात भर सो नहीं रहे हैं, और रात ख़त्म होते ही आपने सुबह सबसे पहले उसी पुलिस स्टेशन पर फिर नज़र रखी। आपने तमाम दोस्तों को सोने से पहले बताया कि कहीं आपको मालूम है क्या, क्या आपने किसी को देखा क्या, सीसीटीवी अगर लगी है तो आपने वो भी देखने की, हर वो चीज़ करने की कोशिश की ताकि आपकी कंसर्न जो वरी तक पहुंची है वो वरी फैक्टर को निकालने के लिए आपने लॉस ऑफ कंट्रोल होने से पहले आपने प्रॉब्लम सॉल्विंग के सब एक्ट कर, कर डाले। अब आपके पास हेल्पलेसनेस ऐसी सिचुएशन आ गई है और उस सिचुएशन में आप डिस्टर्बेंस की तरफ जाते हैं जब पुलिस आपसे कहती है कि उस मोबाइल का पता नहीं लगा। जी हाँ दोस्तों, कंसर्न, वरी और डिस्टर्बेंस और कुछ नहीं है। आज कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में यदि आप देखते हैं तो बहुत सारी मोबाइल सर्विसेज नहीं है, बहुत सारे लोगों के पास मोबाइल है लेकिन वो बचते बचाते जा रहे हैं क्योंकि चोरी होने के बहुत सारे चांसेस हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको मोबाइल सेफ्टी के बारे विषय में आप जितना सीख सकते हैं सीख लीजिए। अपने मोबाइल को या किसी भी गैजेट को अपने पास रखिए। हो सकता है कि आपके पास में आ, कुछ श्रृंगार के साथ कॉस्टली गोल्ड होंगे या कुछ ऑर्नामेंट्स होंगे जो आप पहन रहे होंगे, प्लीज़ उन्हें जप के रहिए, उन्हें संभाल के रखिए। हो सके तो कम इस्तेमाल कीजिए, पब्लिक में मत निकालिए, क्योंकि अगर आप डिस्टर्ब हो रहे हैं ऐसे हालत में तो सिर्फ ये एकमात्र ऐसा फैक्टर रहेगा जो आपको आपके बाकी फैक्टर्स को एग्रीवेट कराएगा। मैं नहीं चाहूँगा जहाँ ऐसी सिचुएशन है जहाँ पर हमारे अर्निंग सोर्स को भी कहीं ना कहीं धक्का लगा है, हमारे सोशल सिक्योरिटी को धक्का लगा है, तो ये ऐसे सीन में आप कोई भी ऐसा कुछ करे जिससे आप कंसर्न से वरी और वरी से डिस्टर्ब हो। Please take care of this. Thank you.